हमारे नियोजित शिक्षक भाई बंधुओं के लिए एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि आपकी पोस्टिंग जो होगी मार्च में होगी। जी हाँ दोस्तों, नियोजित शिक्षकों का ट्रांसफ़र और पोस्टिंग की प्रक्रिया जो है मार्च में संपन्न कर ली जाएगी। जी हाँ शिक्षक बंधु, आप देख सकते हैं कि आपकी सक्षमता परीक्षा की जो फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया जो है एक तारीख से यानी कि एक फरवरी से प्रारंभ होने जा रही है और 26 फरवरी से आपकी परीक्षा प्रारंभ हो जाएगी। परीक्षा ऑनलाइन होगी और जैसे ही ऑनलाइन परीक्षा कंडक्ट हो जाएगी, रिजल्ट जल्द ही जारी कर दी जाएगी और रिजल्ट जारी होने के बाद ट्रांसफ़र और पोस्टिंग की प्रक्रिया जो है प्रारंभ हो जाएगा। जो आप तीन जिला सेलेक्ट करेंगे उसी तीन जिला में से कोई एक जिला आपको अलॉट होगा जिसमें आपकी ट्रांसफ़र होगी, पोस्टिंग होगी। ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। देख सकते हैं कि मार्च में नियोजित शिक्षकों को जो है ट्रांसफ़र और पोस्टिंग होगी। देख सकते हैं मार्च में नियोजित शिक्षकों का शहरी क्षेत्र के स्कूलों में स्थानांतरण किया जाएगा। देख सकते हैं कि टी आर ई वन यानी कि बी पी एस सी पहली बार जो परीक्षा हुई है उसमें ग्रामीण क्षेत्र जो है अलॉट किया गया है, स्कूल अलॉट किया गया है। दूसरी जो हुई है परीक्षा टी आर ई, उसमें भी ग्रामीण क्षेत्र को अलॉट किया गया है। अब जो नियोजित शिक्षक बचते हैं, अब ये आस लगाई जा रही है कि इन लोगों को जो है शहरी क्षेत्र के स्कूल आवंटित हो सकते हैं या उसकी चर्चा अभी चल रही है। बता दें कि फरवरी मार्च में नियोजित शिक्षकों की सक्षमता सक्षमता परीक्षा लेने की विभाग की योजना है। वहीं पे नियोजित शिक्षकों की पहले सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा उत्तीर्ण होने के बाद इनको भी राजकर्मी का दर्जा मिल जाएगा। इसके बाद इनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग किए जाने की प्रक्रिया शुरू होगी और मार्च में इनकी ट्रांसफ़र प्रक्रिया जो है प्रारंभ हो जाएगी। तो आप सभी नियोजित शिक्षक जो है तैयारी में जुट जाए, क्योंकि परीक्षा का समय काफ़ी कम है, एक ही महीना बचा हुआ है, तो इसमें आपको तैयारी करनी है। साथ में जिनको कंप्यूटर परीक्षा, कंप्यूटर पर आधारित परीक्षा देने नहीं आती है, ये लोग भी अपना बैच ज्वाइन कर ले, कंप्यूटर चलाना सीख ले, अन्यथा प्रॉब्लम हो सकती है। ये बड़ी अपडेट आप सभी शिक्षक बंधुओं के लिए, भाइयों के लिए निकल कर आ रही है।